आरजीकर मेडिकल कॉलेज में हुए हैवानियात के बाद ममता सरकार की कारेफ्रणाली को लेकर सुप्रीम कोट सक्त है। सुप्रीम कोट ने F.I.R. से लेकर पूरू प्रिंसिपल संदीब घोश को दूसरे कॉलेज में नियुक्त किये जाने को लेकर अपने नाराज की जताई है। साथी C.B.I. और बंगाल सरकार से जाच रेपोर्ट सौपने को कहा है। रेपोर्ट देखें। कि वार्दात के बाद F.I.R. दर्ज कराने में देरी क्यों की गए। क्यों पेड़ता के माता को देर से सूचना दी गए। क्या प्रिंसिपल ने हत्या को आत्म हत्या बताया। पुलिस ने क्राइम सीन को प्रोटेक्ट क्यों नहीं किया। अस्पताल में हुई तोड़ बोड को सरकार ने क्यों नहीं संभाला। पीड़ता की पहचान को कैसे ओजागर होने दिया गया। इतना ही नहीं वार्दात के बाद F.I.R. में हुई देरी को लेकर भी सुप्रीम कोट ने राजसरकार को फटकार लगाई। सुप्रीम कोट ने पूछा कि सबसे पहले F.I.R. किसने और कब दर्ज कराई। जिसका जवाब देते हुए पश्यमंगाल की तरफ से पेश हुए कफिल सिब्बल ने बताया कि राद 11 बचकर 45 मिनिट पर F.I.R. दर्ज की गई। इसके बाद नाराज़ी जताते हुए सुप्रीम कोट ने कहा कि आखिर वारदात के इतने घंटों बाद भी उस्पिटल प्रशासन क्या कर रहा था। क्यों F.I.R. दर्ज होने में इतनी देरी हो गई। यह हॉस्पिटल प्रबंधन की जिम्मेदारी थी कि वो F.I.R. दर्ज कराता। आज़ी कर मेडिकल कॉलेज के पूर्ट प्रिंसिपल संदीब घोश को लेकर भी सुप्रीम कोट ने ममता सरकार पर सवाल उचाया और पूछा कि राज उस सरकार ने अब तक प्रिंसिपल संदीब घोश पर कारवाई की है जब प्रिंसिपल खुद इस मामले में संदिक्त है तो कैसे उसको तुरन दूसरे कॉलेज का प्रिंसिपल न्युक्त किया गया इतना ही नहीं जिस जगह वारदात को अंजाम दिया गया वहाँ रैनुवेशन का काम कैसे किया ज़ा रहा था कैसे हाजारों लोगों की भीड को मैडिकल कॉलिज के अंदर आने दिया गया इतना ही नहीं सुप्रीम कोर्ट ने सकती दिखाते हुए एक आठ सदसियन नाशनल टास्क फोर्स का गठन किया है जो मामले की जाच करके तीन हफते में अंतरिम रिपोर्ट और दो महीने में फाइनल रिपोर्ट सौपेगी इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने सीबियाई से दो दिन के अंदर जाच की स्टेटस रिपोर्ट मांगी और बंगाल सरकार से अस्पताल में हुए हंगामे की जाच रिपोर्ट मांग कर 22 अगस्त को अगली सुनवाई का आदेश दे दिया ब्यूरो रिपोर्ट रिपब्लिक भारत क्राइम सीन सुरक्षित क्यों नहीं किया गया उस एरिया को सील क्यों नहीं किया गया उसके बाद कोट कहता है कि हजारों की भीड अंदर कैसे आई कैसे यहाँ पर हमला होता है अस्पताल के भीतर आट सदसे टास्क फोर्स बनाने के निर्देश जारी के सर्वोच अदालत ने सुप्रीम कोट ने सीबियाई ने जाच की स्टेटस रिपोर्ट मांगी है तीन हफते का समय दिया गया है जब सीबियाई की जो स्टेटस रिपोर्ट है डریک्टली सुप्रीम कोट के पास जाएगी सुप्रीम कोट ने गुरुवार तक स्टेटस रिपोर्ट मांगी है और काय कि इसमें देरी नहीं होनी चाहिए निश्वक्ष तरीके से रिपोर्टा है, केस हाई कोट के लिए नहीं छोडेंगे, ये भी सुप्रीम कोट ने कहा है, क्योंकि इस मामले में आपको बता दे, सर्वोच अदालत ने स्वतह संग्यान लिया था, जिसकी आज सुनवाई हुई थी, पश्यमंगाल में कानून घरे में खड़ा किया गया सर्वोच अदालत की आज की सुनवाई में, इसे बीच अगली खबर आपको सलोनी बताएंगी तो सुप्रिम कोट में क्या हुआ यह हमने आपको जानकारी दे दी, लेकिन आब जो पूरा मामला सामने आया है, उसको लेकर अभी तक इंडी गट बंदन की तरफ से, विपक्ष की तरफ से एक शब्द भी नहीं कहा गया है, और उसको लेकर भारती जिंता पार्टी ने प् प्रियास किया गया, पहला विशे घटना, फिर घटना का समवेदन हीन बचाओ, उसके बाद जिस निर्ममता के साथ सबूतों का नश्ट होना, उसके बाद उपद्रवियों के द्वारा, वहां आतंक और उसके बाद बयान की धमकी, और आज एक बात और इस पश्ट हो गई कि त्रण मूल कॉंग्रेस की सरकार तो पूरी मिरलजिता के साथ अपराधियों को संदक्षन और पोशन देने में तो लगी हुई है, परन्तु इंडी गठवंदन का किरदार भी साफ हो गया, मैं देश की जनता के सामने यह बात रखना चाहता हूं कि आज त्रण मूल कॉं कॉंग्रेस सरकार का वकील कौन है, शृ कपिल सिब्बल, वकील है पश्चिम बंगाल सरकार के, संसद है उत्तर प्रदेश की समाजवादी पार्टी कι समर्थन से, और पूर्व मंत्री है कांग्रेस सरकार के, अब कोई किसी प्रकार का किंतु परन्तु नहीं है कि यह सब ए अर्जीकर मेडिकल कॉलेज के पूरू प्रिंसिपल से लगातार पूछताच की जा रही है वहीं आरोपी संजय रॉय के साइकोलोजिकल टेस्ट के बाद दो बार साइकोलोजिकल टेस्ट के बाद आप पॉलिग्राफिय टेस्ट के तैयारी है जिससे की पूरा सच सामने आ सके रिपोर्ट देखे कॉलकाता रेप मडर केस में पूर्ट प्रिंसिपल संदीब खोश और आरोपी संजय रॉइप और CBI का शिकंच्वा कस्ताजवा रहा है संदीब खोश से जहां सीब्याई घंटों घंटों पूश्ताज कर रही है तो वहीं आरोपी संजय रॉइप के टेस्ट करवा कर हर एक सथ जानने की कोशुश की जा रही है हर एक छोटी से छोटी चीज की तलाश हो रही है सबूतों को सुरक्षित रखने के लिए वारदातवारी जगह के 3D मैपिंग कर आई गई तो वहीं तमाम रेपोर्ट से जो सामने आ रहा है उसे दरिंदे संजय की हैवानियत से परदा उठता जा रहा है हालाखे आरोपी संजय रोय से पूशताच के बाद भी CBI फिलाल संतुष्ट नहीं है इसलिए संजय के दो साइकलोजिकल टेस्ट होने के बाद भी CBI की टीम आप पॉली ग्राफ टेस्ट कराने की तैयारी में है इस टेस्ट में व्यक्ति को मशीन से जोड़कर सवाल पूछे जाते हैं जब आप देते समय मशीन शारीरिक प्रतिक्रियाओं को मापती है हार्ट रेट, ब्लड प्रेशर, सास लेने की दर्मा पी चाती है जूट बोले पर हार्ट रेट और ब्लड प्रेशर पढ़ जाता है सीबी आई को शक है कि संजे अभी भी बहुत से राज शिपा रहा है जो इस मामले में चल रही जाज को एहम मोर दे सकते है